यार जब थीम म्यूजिक प्ले होता है stone cold का तो पूरी ऑडियंस चैंट लगाने लगती है stone cold के, लेकिन वहाँ पे प्रकट हो जाते हैं हमारे केविन ओवेंस, वो भी stone cold के लुक में। इसके बाद यार ऑडियंस तो पूरी तरीके से फ्रस्ट्रेटेड थी ही, बाद में वो रिंग के अंदर आते हैं और फिर stone cold के बारे में बुरी बुरी बातें बोलने लगते हैं। इसके बाद एक और बार म्यूजिक प्ले होता है stone cold का और ऑडियंस को लगता है कि इस बार तो डेफिनेटली stone cold आ चुके हैं, लेकिन फिर से यार केविन ओवेंस पूरी ऑडियंस का पोपट काट देते हैं। तो यार ये जो पूरा सेगमेंट था वहाँ की ऑडियंस के लिए भले ही फ्रस्ट्रेटेड हो, लेकिन हमारे लिए काफ़ी फनी था। अब देखना ये होगा कि नेक्स्ट वीक हमें मंडे नाइट रॉ के ऊपर stone cold देखने को मिलते हैं या फिर नहीं। इसके अलावा यार एजे स्टाइल का रिटर्न होता है और उनका मैच फिक्स होता है सेथ रॉलिंस के साथ में। अब इस मैच को जो भी जीतता वो एज से रसलमेनिया 38 में लड़ता, लेकिन यार यहाँ पे एंड में एज ने एजे स्टाइल के ऊपर अटैक किया चेयर से और इसके बाद में डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से एजे स्टाइल इस मैच के विनर बन जाते हैं। वैसे यार सेथ रॉलिंस ने जब एंट्री ली थी तभी चैंट लग रहे थे कोडी रोड्स के, लेकिन सेथ रॉलिंस वहां पे इग्नोर करने की कोशिश कर रहे थे ऑडियंस को। सबको मालूम है कि कोडी रोड्स से उनका मुकाबला होने वाला है रसलमेनिया 38 में, लेकिन यार मैच हारने के बाद में पूरे तरीके से फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं सेथ रॉलिंस और बोलते हैं कि मुझे नेक्स्ट वीक मेरा अपोनेंट चाहिए रसलमेनिया 38 में, और वो यार पूरी रिंग साइड को बर्बाद करके रख देते हैं। तो यार अब देखना ये होगा कि क्या नेक्स्ट वीक हमें कोडी रोड्स देखने को मिलते हैं या फिर सेथ रॉलिंस को फिर से घुमा दिया जाएगा। आप लोगों को क्या लगता है प्लीज़ comment में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।